दोस्तों अब वहावास युईना का फाइनल सूची कब тब मील जाएंगे ? आपके गाउं में कब तक तैयार हो जाएंगे फाइनल सूची जिसकों की वैटिंग लिस्त के भी नाम से जनते हैं and वह लिस्त मील जाने के बाद आपके अकंट में सब्सक्राइब कर लिए बेल आइकान को प्रेस कर नोटिकेशन का लिए ताकि सरकारी स्क्राइब करें तो चलिए लेना करते वे वीडियो को इस्टाट करते हैं दोस्तों सबसे पहले मैं आपको पता दूँ अभी हरे गाव में पेरिपिकेस्न की बाद का प्रोष्ठीस होने वाली है वो होगा घ्रामसवा तो दोस्तों ग्राम सभा भी सुरू हो चुकी है हर एक गाव में ग्राम सभा होना है हर एक गाव में और गाव में ही ग्राम सभा होगी और ये ग्राम सभा का डेट क्या है वो भी आप जान लेजी 24 दिसंबर 2023 से लेकर 4 जनवरी 2024 के बीच में ग्रामसभा होना है, ग्रामसभा सुरू हो चुकी है, आपको alert हो जाना है, ग्रामसभा में क्या-क्या चीजें होंगी क्या-क्या चीजें आपको देखने को मिलेगा, वो भी मैं सबसे पहले आपको बता दू, सबसे पहले वेरिफिकेशन हो रही है verification में कुछ entry हो रहा है online form fill up हो रहा है उनके mobile से उसके बाद एक सूची मिलेंगे वो final सूची नहीं होगा एक सूची तो अभी मिल गया है पंचया सचीविक पास जदी आप अभी तक नहीं देखें तो जा कि देख सकते हैं एन एक सूची और आएंगी जो कि आपको ग्रामसभा के माध्यम से देखने को मिलेगा ग्रामसभा में एक सूची बनेगी जिसको कि हम लोग ग्रामसभा के द्वारा पारित सूची के नाम से जानेगी वो waiting list नहीं है आप लोग इस ब्रह्म में मत रहिए क्या आपको जो ग्रामसभा में जो सूची दिया जा रहा है, जो दिखाया जा रहा है, क्या वो सूची 100% पार्दसी के अधार पे बनाया गया है, यानि कि कोई भी ऐसा लाबुक तो नहीं है उसमें, जिनकों की आवास जोजिना का लाब नहीं मिलना चाहिए और उनको मिल रह कि ग्रामसभा 4 जनवरी 2024 के अंदर ही complete हो जाएगा, उसके बाद 18 जनवरी 2024 तक ग्रामसभा में होने वाली सिकायत या फिर ग्रामसभा के बाद होने वाली सिकायत का निराकरन किया जाएगा, 18 जनवरी 2024 तक निराकरन complete हो जाएगा, उसके बाद 20 जनवरी 2024 तक में एक सूची आजाएगी आपके सामने, वो सूची होगा प्राथमिकता सूची, वो होगा फाइनल सूची, उसी फाइनल सूची के आधार पर ही लाबुकों को first payment दिया जाएगा, तो उस सूची में जदी आपका नाम हो जाता है, तो आप 100% confirm हो सकते हैं कि अब आपको अब आबास वेना का आपका नहीं बनने वाला है, जदी आप 100% योग लाबुक हैं तो, उस प्राथमिकता सूची के अंतरगर जदी आपका नाम आ जाता है, जो कि 20 जनवरी 2024 तक में आपको मिल जाएगे, उस सूची में जदी आपका नाम आ जाता है, तो वहां से आपका payment का process सुरू हो जाएग आपसे कुछ डोकुमेंस जो की आवेदन करते समय जो भी डोकुमेंस आपने दिये हैं, वह डोकुमेंस सायद आपसे दोबारा लिये जाएगे, उसके बाद एक agreement कराया जाएगा आपसे कि आप अब आपको आपके account में पैसे दिया जाएगा, आपको agreement करना होगा कि समय जो बना के complete करना है, क्योंकि payment का process अब सुरू होने ही वाली है, उसके बाद आपके account में first payment मिलना सुरू हो जाएगा, चार step में आपको total payment मिल जाएगी, फर्स्ट payment मिलने से पहले आपको कुछ चीजों की तयारी करना होगा, आपके account में dvt लिंक होना चाहिज, जैदि dvt आप आपको और बता दो, वही account आपको देना है उस agreement की time में जो account में आपका आधार sitting है, क्योंकि जदि आप वही account को दे देते हैं, जिसमें की आधार sitting किया हुआ है, तो आपका बड़ी आसानी से payment मिल जाएगी, आपको कोई लपड़ा नहीं होने वाली है, उसके बाद नरेगा की payment के लिए भी आपको नरेगा से apply करना होगा, नरेगा की माध्यम से demand की माध्यम से कैसे आपको payment को receive करना है, इस रिटेट बहुत ही जल आपको वीडियो मिलेंगे, तो उस वीडियो को देख कि आप समझ सकते हैं, उस वीडियो को देख कि आप समझ पाएंगे कैस कैसे नरेगा कि माध्यम से आप अपने पैमेंट को रिसीब कर सकते हैं उसमें लगबग 24,225 रुपए आपको आपके अगाउंट में मिलेंगे कैसे उसमें रिसीब करना है किसी और से आपको संपर्ट करने की कोई जरुवत नहीं है मैं डिटेट से आपको बताऊंगा एक मैंने इस वीडियो में complete दे दिया है तो आप 100% इस चीजों को अच्छी तरह से समझ पाए होंगे अब वावास योजनास से रेटेट कोई और इन्फोर्मेशन चाहिए तो उसके लिए कॉमेंट कीजिए और सरकारी योजनास से रेटेट कोई और इन्फोर्मेशन चाहिए उसके लिए भी कॉमेंट कीजिए चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियों तब तक के लिए थेंक्यू आपका दिन सुभूं